असलामलेकुम आप हैं पागबानी चैनल पे दोस्तों आज मेरे गार्डन में यह बहुत सारे फ्लार्थ खिले हुए हैं आप सब जानते हैं यह पिंक कलर वाले रेंग लिली के फ्लार्थ हैं बहुत सारे फ्लार्थ हुई है आपने पहले भी बहुत सारे मेरे वीडियो में सब देखा हुआ है अभी यह इत्ना अच्छा कलर है कि ्यें देखते ही मन बहुत ही खुशी हो जाती है यह हमेशा मेरे गार्डन में आते रहते हैं और बहुत ही आसानी से आने वाला प्लांट है दोस्तों लेकिन बस साल भर में ही इसके फ्लांट को लगाना कुछ लोगों को आच्छा नहीं लगता क्यूंकि बस हरा भरा रहता है फ्लांट कुछ भी नहीं रहते लेकिन बहुत खुबसूरत लगते हैं दोस्तों ये फ्लावर्स आने के बाद बहुत ही गमला भर जाता है जैसे के गुल दस्ता हो अब देखिए कितने सारे फ्लावर्स आये हुए हैं मेरे इस पार्ट में और बहुत सारी कलियां भी हैं ये कल परसों तक खिल भी जाएंगी बहुत सारे फ्लावर्स हो जाएंगे इसी पार्ट में मेरा एक समर में फ्लावर्स आने वाले वाइट फ्लावर्स आने वाला प्लांट भी इसी में है दोस्तों बस उसके भी पत्या इसी तरह से होते हैं और ये रेंडिली के भी इसी तरह से होते हैं मुझे समझ में नहीं प्लांट कॉन सा है इस तरफ आने वाले एन लीक है और इस तरफ आने वाले वाले वालवाला प्लांट है दोस्तों उसमें भी बहुत सारे फ्लार्स आत ti are white color के आपने देक्षा होगा मैंने बहुत सारे वीडियो अब को बताया भी है तो यही दिखाना था दोस्तो अच्छी बारिश होती ही बस यह फ्लार्स आ जाते हैं वाइट भी आते हैं इसमें एलो भी आते हैं सारे कलर्स मेरे पास हैं लेकिन अभी उनमें फ्लावरिंग नहीं होगी है अगर फ्लावरिंग होगी तो आपको जरूर बताऊंगी तो इसी तरह से आप भी नए नए प्लांस लगाते रहिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अला हफीज